नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Sanawal EduTech में। दोस्तों आज इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं राजस्थान 10वीं बोर्ड एग्जाम 2022 में, यानी कि जो RBSE बोर्ड है 10वीं का, उसके मॉडल पेपर की हम चर्चा करने वाले हैं। इसमें मैथ का आपको बताएंगे, यानी कि जो गणित का पेपर है वो बताने वाले हैं कि किस प्रकार के इसमें क्वेश्चन दिए गए हैं और ये भी क्वेश्चन यहाँ से पुटअप हो सकते हैं। तो पेपर को कंप्लीट देखिए, मॉडल पेपर है, RBSE बोर्ड द्वारा जारी किया गया है। सभी पेपर आपको मिलने वाले हैं, 10वीं के जितने भी सब्जेक्ट हैं एक एक बाई स्टेप बाई स्टेप आप पेपर आपको देखने को मिलेंगे यूट्यूब चैनल पे। तो आइए देखते हैं कि पेपर में किस प्रकार के क्वेश्चन यहाँ पे दिए गए हैं। जी फ्रेंड्स, यहाँ पे देख सकते हैं आपके सामने मॉडल पेपर है, माध्यमिक शिक्षा बोर्ड 2022 वाला पेपर है ये, कक्षा 10 का है, गणित का पेपर है। 2 घंटे 45 मिनट के एग्जाम होगी, पूर्णांक 80 रहेगा, 20 नंबर आपको सत्रांक दिए जाते हैं। तो यहाँ पे देखेंगे इसमें किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे गए हैं। इसी प्रकार आपको पेपर हल करना होगा। यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन है वो देख सकते हैं, इसमें दिया गया है कि निम्न प्रश्नों के उत्तर का सही विकल्प आपको चयन करना होगा और उत्तर पुस्तिका में लिखना होगा। यानी कि एक नंबर का ये क्वेश्चन पूछे जाएंगे। फर्स्ट क्वेश्चन एक एक नंबर के होंगे यहाँ पे। तो फर्स्ट के अंदर जो फर्स्ट है वो देख सकते हैं आपको परिमेय दे रखे है और दशमलव पर साहब आपको बताना कि इसमें कौन सा है, शांत है, शांत है, शांत पर आवर्ती है या अशांत अनावर्ती है, जो भी है आपको खुद को ये हल करना होगा। यहाँ पे आपको सिर्फ क्वेश्चन क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। उसके बाद में सेकंड क्वेश्चन है, इसमें आपको एक द्विघात बहुपद नहीं है, ये छांटना है कि कौन सा नहीं है इसमें। नेक्स्ट है 3 वाला क्वेश्चन है, निम्न रैखिक समीकरण युग्म के हल करना है। नेक्स्ट है 4, इसमें आपको कौन सा द्विघात समीकरण को हल करने की एक विधि कौन सी है ये बताना। ये सारे क्वेश्चन है, छोटे छोटे क्वेश्चन है। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है 5, समांतर श्रेणी है 4 10 16 22 का प्रथम पद और सार्व अंतर क्या होने वाला है ये बताना है। उसके बाद में नेक्स्ट है 3.5 सेमी त्रिज्या वाले वृत्त का व्यास कितना होगा, बिंदु -3 और 5 का जो चतुर्थांश में क्या होगा, क्या होने वाला है इसमें ये देख सकते हैं। उसके बाद में नेक्स्ट है टेन पैंतालीस प्लस कोट पैंतालीस का मान क्या होगा, तो इसमें मान रख के आपको निकालना होगा। नेक्स्ट है cos 90 degree plus 48 degree का मान क्या होने वाला है, इसमें माइनस में दे रखा है बट इसके बाद में नेक्स्ट है एक एक नंबर के सारे क्वेश्चन है, ये छोटे वाले हैं। एक माध्य ज्ञात करने का सूत्र बताना है कि कौन सा इसमें माध्य ज्ञात करने का सूत्र है। नेक्स्ट है एक इसमें दे रखा है कि निम्न को बहुलक ज्ञात करना होगा। उसके बाद में आता है कि कौन सी संख्या किसी घटना की प्रायोगिता नहीं हो सकती है। तो ये थे आपके 10 क्वेश्चन फर्स्ट में जो एक एक नंबर के क्वेश्चन थे। अब आपके आते हैं सेकंड क्वेश्चन। सेकंड क्वेश्चन में देख सकते हैं ये भी एक एक नंबर के क्वेश्चन है, इसमें आपको समीकरण दिया गया है, इनको आपको हल करना होगा। नेक्स्ट है सातवां पद कौन सा है।
क्वेश्चन देख लेना, इनको हल कर लेना क्वेश्चन को, क्योंकि यहाँ से भी क्वेश्चन पुटअप हो जाते हैं, तो हल भी कर लेना इन सभी को क्वेश्चनों को। किसी बाहरी बिंदु से वृत्त पर स्पर्श रेखाएं खींची जा सकती है। नेक्स्ट है निर्देशांक ज्यामिति में दो बिंदुओं के बीच की दूरी ज्ञात करने का सूत्र क्या रहेगा। नेक्स्ट है फाइव, आपको साइन नब्बे डिग्री माइनस थीटा का बराबर क्या होने वाला है ये बताने वाला है। नेक्स्ट है बंटन सात चार छः तीन आठ पाँच नौ नौ की माध्यिकता क्या होने वाली है। अब आता है जो आपका भाग फर्स्ट है जी का पार्ट फर्स्ट है, उसका जो तीसरा प्रश्न संख्या तीसरे से स्टार्ट है, ये एक एक नंबर के क्वेश्चन है। महत्तम समापवर्त्य आपको बताना है कि दो संख्याओं का गुणनफल 180 है तो महत्तम समापवर्त्य तीन है, तो लघुत्तम समापवर्त्य ज्ञात इसका करना होगा। उसके बाद में सेकंड क्वेश्चन में दे रखा है कि एक्स स्क्वायर प्लस तीन एक्स प्लस एक को एक्स माइनस टू में भाग देने पर शेषफल कितना होता है। नेक्स्ट है बहुपद एक्स स्क्वायर माइनस छः एक्स प्लस सात में शून्यांकों का योग और गुणनफल ज्ञात कीजिए। उसके बाद में नेक्स्ट आता है यहाँ पे दो चर वाले समीकरण निकाय को हल और अद्वितीय होने की शर्त लिखिए। उसके बाद में आता है द्विघात समीकरण two x square plus three x plus four बराबर मूलों की संख्या यहाँ पे ज्ञात करनी है। एक एक नंबर के क्वेश्चन है सारे। नेक्स्ट है द्विघात समीकरण को मूल ज्ञात करने के लिए श्रीधराचार्य सूत्र आपको लिखना है। नेक्स्ट है किसी वृत्त की त्रिज्या उस पर खींची गई स्पर्श रेखा के मध्य कितनी डिग्री का कोण बनाती है। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे निर्देशांक चार तीन की भुज और कोटि ज्ञात करनी है। मान ज्ञात करना है कि कोस तीस माइनस साइन तीस डिग्री का मान कितना होता है, बिल्कुल इजी क्वेश्चन है। नेक्स्ट है साइन थ्री एक्स बराबर वन को हो तो एक्स का मान ज्ञात कीजिए। यदि क्या आपको कोई क्वेश्चन का आंसर नहीं आता है तो कमेंट सेशन में हमसे पूछ सकते हैं कि सर इस क्वेश्चन का क्या आंसर आने वाला है, उसका हम जवाब दे देंगे, कमेंट सेशन में दे देंगे आप उसका जवाब। उसके बाद में बंटन यहाँ पे दे रखा है दस बारह आठ सात तेरह का माध्य ज्ञात कीजिए। उसके बाद में नेक्स्ट है यदि एक सिक्के को एक बार उछाला जाता है तो चित्त पटाने की संभावना क्या होने वाली है। नेक्स्ट आता है भाग बी के अंदर जो पार्ट बी है फोर क्वेश्चन है, इसमें दो दो नंबर के ये क्वेश्चन आने स्टार्ट हो चुके हैं। इसमें दे रखा है कि यूक्लिड विभाजन विधि नब्बे एक सौ चौवालीस का महत्तम समावर्तक ज्ञात करना है। द्विघात बहुपद x square minus two x minus पंद्रह के शून्य ज्ञात करना है। ये दो दो नंबर के सारे क्वेश्चन हैं। नेक्स्ट आता है सिक्स क्वेश्चन, निम्न रेखीय समीकरण युग्म को विलोपन विधि से हल करना होगा। सेवन क्वेश्चन है गुणनखंड विधि से निम्न द्विघात समीकरण को मूल ज्ञात करना होगा, यानी कि two x square plus x minus six से बराबर जीरो। क्वेश्चन नंबर एट है निम्नलिखित समांतर श्रेणी से में कितने पद होते हैं, यानी कि सात तेरह उन्नीस और दो सौ पाँच में इतने बीच में कितने यहाँ पे पद होते हैं। दो नंबर का क्वेश्चन है, इसको हल करना होगा। तीन संख्या वाली किसी कितनी संख्याएं सात से विभाजित होती हैं। दसवां क्वेश्चन है पाँच सेमी लंबा एक रेखाखंड खींचिए, उसमें दो अनुपात तीन अनुपात में आपको विभाजित करना होगा। नेक्स्ट है ग्यारह क्वेश्चन, पाँच सेमी त्रिज्या को एक वृत्त पर दो स्पर्श रेखाएं खींचिए ताकि साठ डिग्री के कोण पर झुकी हुई हो। नेक्स्ट आता है बारह क्वेश्चन। बारह में दे रखा है कि साइन ए बराबर तीन बटा चार, तो कोस ए और टेन ए का मान इसमें ज्ञात करना होगा। नेक्स्ट है तेरहवा, निम्नलिखित का मान ज्ञात कीजिए। टू टेन स्क्वायर पैंतालीस degree plus cos square thirty degree minus sine square sixty degree है, तो उसका मान ज्ञात कीजिए। इसमें बंटन का माध्य ज्ञात करना होगा कि आपको प्राप्तांक संख्या और छात्रों की संख्या इसमें दे रखी है। नेक्स्ट आता है आगे पंद्रह क्वेश्चन, इसमें बंटन का बहुलक ज्ञात करना होगा आपको। सोलह क्वेश्चन है, एक थैले में पांच सफ़ेद दो लाल गेंदें हैं, एक थैले में से एक गेंद यादृच्छिक निकाल जाती है, तो इसकी प्रायिकता है क्या, निकाली गई गेंद होगी या नहीं होगी, इसकी क्या प्रायिकता है ये आपको बताना है। तो एक में सफ़ेद और एक में सेकंड में लाल दे रखा है। उसके बाद में यहाँ पे दे रखा है सत्रह क्वेश्चन, जो खंड स का है, पार्ट सी का है, तीन तीन नंबर के क्वेश्चन है। सत्रह क्वेश्चन में यदि किसी समांतर श्रेणी के दूसरे तीसरे पद क्रमशः चौबीस और अट्ठाईस हो तो श्रेणी के पहले इकसठ पदों का योगफल ज्ञात करना होगा। दो और एक सौ चार के मध्य से मध्य पाँच से विभाजित होने वाली जो भी प्राप्त प्राकृत संख्या होगा, योगफल होगा, वो क्या होने वाला है। उसके बाद में जो अट्ठारह क्वेश्चन है, एक्स एक्स वह बिंदु ज्ञात कीजिए जो बिंदु को माइनस दो तीन माइनस तीन और चार समान दूरी पर स्थित हो। इसमें अथवा में भी दे रखा है और उसमें भी अथवा में, दोनों में अथवा में दे रखा है सत्रह और अठारह क्वेश्चन में। उसके बाद में उन्नीस में भी दे रखा है अथवा में, तो उन्नीस का जो फर्स्ट है इसको आपको मान ज्ञात करना है। तीन तीन नंबर के क्वेश्चन है और अथवा में भी कर सकते हैं, यदि ये सिद्ध भी कर सकते हैं। बीसवा क्वेश्चन है, इसमें बारंबारता जो बारंबारता बंटन का माध्य ज्ञात करना होगा। ये तीन नंबर का क्वेश्चन है, उसमें अथवा में भी दे रखा है, इसमें भी आप बहुलक ज्ञात कर सकते हैं बंटन का। उसके बाद में आता है आपका खंड द यानी कि पार्ट बी। इसमें इक्कीसवां क्वेश्चन है कि जो रैखिक समीकरण युग्म को आलेखीय विधि द्वारा हल करना होगा। ये चार नंबर का क्वेश्चन है, इसको आपको हल करना होगा। उसके बाद में आना नेक्स्ट आता है, इसमें अथवा में भी दे रखा है, तो अथवा वाला भी आपको ज्ञात करना होगा आलेखीय विधि द्वारा। तो नोट करें, एक क्वेश्चन है, कंप्लीट नोट करते जाना। और बाईसवां क्वेश्चन में दे रखा है कि एक दस सेमी लंबाई का रेखाखंड खींचकर उसका दो अनुपात तीन में विभाजित कीजिए। ये चार चार नंबर के क्वेश्चन है, अथवा में भी दे रखा है, इसको भी हल कर सकते हैं। और उसके बाद में है थर्टी थ्री यानी कि तेईसवां क्वेश्चन है, ट्वेंटी थ्री है, इसको आपको माध्य ज्ञात करना है, ये भी चार नंबर का है। उसके बाद में ये अथवा में भी दे रखा है, अथवा वाले को भी आप ज्ञात कर सकते हैं। तो आपके जो कंप्लीट हो चुके हैं, ये आपके पेपर है, मैथ का कंप्लीट हो चुका है। इसी प्रकार आपको कंप्लीट मिलेंगे। हिंदी वाला पेपर मैंने डाल दिया दसवीं का, अब मैथ का डाला हूँ, उसके बाद में साइंस का डालूंगा। और जैसे जैसे यहाँ पे अब पूरे पेपर डलते जाएंगे, सो, सोशल साइंस के भी पेपर डाले जाएंगे, संस्कृत के भी डाले जाएंगे, इंग्लिश का भी पेपर डाले जाएगा, दसवीं के जितने भी पेपर होंगे कंप्लीट आपको इस चैनल पे देखने को मिलेगा। तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, रेड कलर में सब्सक्राइब का ऑप्शन है उस पर दबा देना, बेल आइकन्स को भी दबा देना, वीडियो लाइक वाला ऑप्शन उसको भी दबा देना। Okay guys, thank you.